Hello everyone, welcome to the channel current affairs by Ravi. और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लास्ट सेवन मंथ का करंट अफेयर, यानी कि January से लेकर जुलाई 2024 के बीच का आपका जितना भी इंपॉर्टेंट कंटेंट है तो उसमें टॉप मोस्ट 200 क्वेश्चंस को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। ये पूरी वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसको लास्ट तक आपको ज़रूर देखना है। और at the end of the video मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस भी पूछूंगी जिनके आंसर्स आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। तो बिना देरी करे शुरू कर लेते हैं वीडियो और डिस्कस कर लेते हैं हमारी आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन, जो कि है किस राज्य ने लाडला भाई योजना इसकी शुरुआत की है। तो देखिए, लाडला भाई योजना की अगर हम बात करें तो इसकी शुरुआत की है महाराष्ट्र सरकार ने, that is option number A आपको इसमें ध्यान रखना है। देखिए, आपने लाडली बहन योजना इन सभी के बारे में सुना होगा, लेकिन लाडला भाई योजना या फिर लाडला भाऊ योजना के नाम से ये जो योजना है इसकी शुरुआत ये की है महाराष्ट्र ने। अब इसके अंतर्गत क्या होगा तो देखिए, महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव से पहले जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे, उन्होंने इस योजना की शुरुआत की है। और इसमें जो डिप्लोमा होल्डर्स हैं उनको आठ हज़ार रुपये, जिसने ग्रेजुएशन की हुई है उसको दस हज़ार रुपये और जिसने ट्वेल्थ पास की हुई है उसको छः हज़ार रुपये यहाँ पर दिए जाएंगे। और ये प्रत्येक महीने ये राशि दी जाएगी ताकि वो अपनी जो पढ़ाई है उसको आगे फर्दर जारी कर सके। तो ध्यान रखना, लाडला भाई योजना या फिर लाडला भाऊ योजना इसकी शुरुआत की है महाराष्ट्र ने। फिर है मानवता के लिए 2024 का गुलबेंकियन पुरस्कार ये किसने जीता है? तो देखिए, मानवता के लिए पुरस्कार 2024 में जीता है आंध्र प्रदेश ने, दैट इज ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपको इसमें ध्यान रखना है कि 2024 का जो गुलबेंकियन पुरस्कार है वो जीता है किसने? आंध्र प्रदेश ने, that is option number A आपको इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए, आंध्र प्रदेश समुदाय प्रबंधित प्राकृतिक खेती ने मानवता के लिए 2024 का ये पुरस्कार जीता और ये पुरस्कार उन व्यक्तियों या फिर उन संगठनों को उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है जिन्होंने जलवायु परिवर्तन की चुनौती से निपटने के लिए एक स्थायी समाधान प्रदान करने की आशा को प्रेरित किया हो। तो ध्यान रहेगा, इसका सही आंसर है आपका आंध्र प्रदेश। फिर जुलाई 2024 में नीति आयोग का पुनर्गठन किया गया, इसके उपाध्यक्ष यानी कि वाइस चेयरमैन कौन है? देखिए, अगर नीति आयोग की बात करें और इसके उपाध्यक्ष यानी कि वाइस चेयरमैन, तो ये है Suman K Bery, that is option number B आपको इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए, रिसेंटली लोकसभा चुनाव हुए थे, नरेंद्र मोदी का थर्ड टर्म ये स्टार्ट हो चुका है और उन्हीं के नेतृत्व वाली जो एनडीए सरकार है उसी ने ही नीति आयोग का पुनर्गठन यहाँ पर किया है, जिसमें चार पूर्णकालिक सदस्य और साथ ही में भाजपा सहयोगियों सहित पंद्रह केंद्रीय मंत्रियों ने यहाँ पे मिलकर एक मतलब पूरा ये फॉर्म बनाया है। और इसके बाद अगर हम बात करें नीति आयोग की, तो नीति आयोग की जो फॉर्मेशन हुई थी वो 2015 में हुई थी। पहले इसके होता था प्लानिंग कमीशन, लेकिन उसको रिप्लेस करके आया नीति आयोग। और उसके बाद में अगर हम इसके चेयरमैन की बात करें, जो देश के प्रधानमंत्री होते हैं वही इसके चेयरमैन होते हैं। जैसे कि एट प्रेजेंट है नरेंद्र मोदी, तो वही इसके क्या हो जाएंगे, चेयरमैन हो जाएंगे। सीईओ की बात करेंगे तो वो है बी वी आर सुब्रमण्यम, ये भी आपको ध्यान रखना है। और वाइस चेयरमैन की हम डिस्कशन कर ही चुके हैं कौन है, तो ये है सुमन के बेरी, तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर उत्तराखंड ने अपनी पहली बर्ड गैलरी ये कहाँ पर शुरू की है? तो देखिए आपसे स्टेट भी पूछ सकते हैं कि पहली बर्ड गैलरी किस राज्य ने भी हाल ही में शुरू की है, तो ये याद रखना है उत्तराखंड ने की है। और अगर हम पूछे उत्तराखंड में किस सिटी या फिर किस उसमें की है रीजन में, तो आपको पता होना चाहिए ये की है कहाँ पर, देहरादून में। तो ऑप्शन नंबर ए आपको इसमें ध्यान रखना है कि देहरादून में बर्ड गैलरी की शुरुआत की गई है, तो ऑप्शन नंबर ए आपको इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए उत्तराखंड वन विभाग के अनुसंधान विंग ने 15 जुलाई को देहरादून में प्राकृतिक शिक्षा केंद्र जोली ग्रांट में उत्तराखंड की पहली बर्ड गैलरी की स्थापना की है। और इस गैलरी में उत्तराखंड के पक्षियों की उच्च रेजोल्यूशन वाली तस्वीरें ली गई हैं और उन्हें दिखाया गया है, जो कि विजिटर्स को राज्य के पक्षियों की आकर्षक झलक यहाँ पर दिखाती है। तो ध्यान रहेगा उत्तराखंड में अपनी पहली बर्ड गैलरी इसकी शुरुआत की है कहाँ पर, देहरादून में। फिर केंद्र सरकार ने बीएसएनएल का नया अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक ये किसे नियुक्त किया है? तो देखिए अगर हम बात करें बीएसएनएल के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक, ये नियुक्त हुए हैं Robert Gerard Ravi, that is option number A. Short में ये भी लिखा आ रहा है कई बार आर जी रवि करके भी आप याद रख सकते हैं। ये है बीएसएनएल के नए अध्यक्ष और साथ ही में उनके प्रबंध निदेशक। अगर हम बात करें बीएसएनएल की तो इसकी स्थापना हुई थी सन 2000 में और इसका मुख्यालय अगर आप देखना चाहोगे तो आप देख सकते हैं नई दिल्ली में। फिर यूरोपीय संसद यानी कि यूरोपियन पार्लियामेंट की नई अध्यक्ष ये फिर से कौन चुनी गई हैं? तो यूरोपियन संसद की अगर हम बात करें तो इसके फिर से अध्यक्ष ये चुन ली गई हैं कौन, Roberta Metsola, that is option number C. आप इसमें ध्यान रखेंगे कि रोबर्टा मेट्सोला को फिर से यूरोपीय संसद का अध्यक्ष यहाँ पर चुन लिया गया है और अगले ढाई साल के लिए ये फिर से इसी पद पर यहाँ पर बनी रहेंगी। फिर पेरिस ओलंपिक 2024 के उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन होंगे? तो देखिए अगर हम बात करें मेल कैटेगरी में तो उसको लीड करेंगे शरद कमल और फीमेल कैटेगरी को लीड करेंगी पीवी सिंधु। तो इसका ऑप्शन नंबर डी आप इसमें ध्यान रखिएगा कि पेरिस ओलंपिक 2024 के उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक होंगे पीवी सिंधु और साथ ही में शरद कमल, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए और बी यहाँ पर दोनों आपके सही हो जाएंगे। अगर हम बात करें पीवी सिंधु की तो ये बिलोंग करती है कौन से खेल से, तो इनका खेल है यहाँ पर बैडमिंटन। और वहीं अगर हम बात करें शरद कमल की तो ये शीर्ष टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। तो दोनों के गेम्स भी आपको यहाँ पर पता होने चाहिए।
फिर पेरिस 2024 ओलंपिक के लिए भारत के शेफ डी मिशन के रूप में किसे चुना गया है? तो भारत के शेफ डी मिशन की बात करें 2024 पेरिस ओलंपिक के लिए ये चुने गए हैं Gagan Narang, that is option number B. पहले चुनी गई थी मैरी कॉम, लेकिन किसी पर्सनल रीज़न की वजह से उन्होंने शेफ डी मिशन के रूप में चुना जाना उससे बाहर हो गई है। तो अब यहाँ पर जो शेफ डी मिशन रहेंगे भारत के ओलंपिक्स में तो वो रहेंगे Gagan Narang, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर किसे राष्ट्रीय क्षय रोग उन्मूलन कार्यक्रम के लिए प्रधान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए अगर हम बात करें principal adviser for the national tuberculosis elimination programme, तो ये चुनी गई है कौन? Doctor Soumya Swaminathan, that is option number A. आपको इसमें ध्यान रखना है कि डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन को एक प्रिंसिपल एडवाइजर या फिर प्रधान सलाहकार के रूप में यहाँ पर चुना गया है। किसके द्वारा, आ, किसके लिए? तो नेशनल ट्यूबरक्लोसिस एलिमिनेशन प्रोग्राम के लिए। तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखेंगे। अगर हम बात करें किसकी, डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन की, तो इससे पहले ये जो स्वास्थ्य संगठन है आपका डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, तो उसके पूर्व मुख्य वैज्ञानिक भी रह चुकी हैं और इन्होंने भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के महानिदेशक के रूप में भी कार्य किया है और अब ये राष्ट्रीय क्षय रोग उन्मूलन कार्यक्रम के लिए प्रधान सलाहकार के रूप में नियुक्त की गई हैं। तो नाम आपको ध्यान रखना है डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन। फिर मिखाइल मिशुस्टिन ये किस देश के फिर से प्रधानमंत्री बने हैं? तो मिखाइल मिशुस्टिन की बात करें तो फिर से ये रशिया के यहाँ पर प्रधानमंत्री बने हैं और रिसेंटली यहाँ के जो व्लादिमीर पुतिन प्रेसिडेंट है वो फिर से इलेक्ट हो चुके हैं। तो ध्यान रखिएगा पीएम भी वही हैं जो पहले थे और प्रेसिडेंट भी वही हैं जो पहले थे। प्रेसिडेंट यानी कि व्लादिमीर पुतिन, और अगर हम बात करें प्रधानमंत्री की यानी कि प्राइम मिनिस्टर की, तो वो है मिखाइल मिशुस्टिन। तो दोनों का ही नाम आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर किसे व्लादिमीर पुतिन यानी कि रशिया के जो प्रेसिडेंट है उनके द्वारा order of Saint Andrew the Apostle ये प्रदान किया गया है। तो ये प्रदान किया है हमारे देश के राष्ट्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। तो ऑप्शन नंबर बी आप इसमें ध्यान रखिएगा कि जो रशिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जिसका नाम है order of the Saint Andrew the Apostle, ये प्रदान किया गया है किसको? नरेंद्र मोदी को। किसके द्वारा? व्लादिमीर पुतिन के द्वारा। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। अगर आपसे ये पूछे कि रूस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है तो भी आपको पता होना चाहिए कौन सा है, the order of the Saint Andrew the Apostle. फिर यूनाइटेड किंगडम की पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? तो देखिए यूके में अभी रिसेंटली इलेक्शन हुए थे, ऋषि सुनक वहाँ पे पहले प्रधानमंत्री हुआ करते थे, लेकिन अब वो वहाँ के प्रधानमंत्री नहीं हैं। अब वहाँ के जो नए प्रधानमंत्री बन गए हैं वो बन गए हैं कीर स्टार्मर। ठीक है, तो वहाँ के प्रधानमंत्री भी चेंज हुए, ये, ये भी आपको पता होना चाहिए। और उन्होंने ही उनके ही कार्यकाल में एक नई पहली महिला वित्त मंत्री यहाँ पर बन गई हैं, जिनका नाम आपको पता होना चाहिए क्या है, तो उनका नाम है यहाँ पर राचेल स्वीप्स। ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इमेज में आप देख सकते हैं यही है राचेल स्वीप्स।
तो देखिए यूनाइटेड किंगडम में कीर स्टारमर के नेतृत्व वाली नई सरकार का गठन कर दिया गया है और इसमें स्टारमर ने राचेल स्वीप्स को देश की पहली महिला वित्त मंत्री के रूप में यहाँ पर नियुक्त किया है। फिर एफ ए टी एफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स अध्यक्ष के रूप में किसकी नियुक्ति यहाँ पर की गई है? तो एफ ए टी एफ अध्यक्ष की अगर हम बात करें तो इसकी नियुक्ति हुई है किसकी? नाम है इनका Elisa the Andre Madroza, that is option number जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखिएगा कि एफ ए टी एफ अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति हो चुकी है किसकी? एलिजा दे एंड्रा माद्राजा की। और ये 2026 जून तक अपने पद पर बनी रहेंगी। और ये किसका स्थान लेंगी? तो ये स्थान लेंगे सिंगापुर के टी राजा कुमार का। और अगले तीन वर्षों के लिए ये अपने पदभार पर यहाँ रहने वाली, मतलब अगले दो वर्षों के लिए ये रहने वाली। और इससे पहले जून 2023 तक इन्होंने एफ ए टी एफ में तीन वर्ष के लिए उपाध्यक्ष का पद भी संभाला था। फिर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किस देश की टीम ने जीता है? तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की बात करें तो ये जीत लिया अपने प्यारे देश भारत ने, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखिएगा। आयोजन तिथि की बात करें तो एक जून से उनतीस जून के बीच में ये हुए हैं। आयोजन स्थल की बात करें तो वेस्ट इंडीज़ और अमेरिका में ये हुए थे। संस्करण था ये इसका नोवा, और इसको कौन होस्ट करता है? तो आईसीसी के द्वारा ये होता है। विजेता टीम है भारत, जिसके कप्तान थे रोहित शर्मा। उपविजेता है दक्षिण अफ्रीका, जिसके कप्तान थे Aiden Markram. Man of the tournament या फिर मैन ऑफ द सीरीज की बात करें तो ये बने थे Jasprit Bumrah. Man of the match की बात करें तो विराट कोहली। सर्वाधिक रन की बात करें तो अफगानिस्तान के प्लेयर हैं रहमानुल्लाह गुरबाज, उन्होंने बनाए हैं। और सबसे ज़्यादा विकेट की बात करें तो भारत के अर्शदीप सिंह और साथ ही में अफगानिस्तान के फजल फारूकी ने, दोनों ने सत्रह सत्रह विकेट यहाँ पर ली है। और इसी के साथ में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल से विराट कोहली ने, साथ ही में रोहित शर्मा ने और इसके अलावा रविंद्र जडेजा ने यहाँ पर संन्यास ले लिया है। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा कि tweet T twenty international format से इन तीनों ने ही रिसेंटली यहाँ पर संन्यास लेने की घोषणा कर दी थी जस्ट आफ्टर द मैच, मतलब जब फाइनल मैच हुआ, ट्रॉफी वगैरह अनाउंसमेंट हो रहा था, उस दौरान इन्होंने इस चीज़ की घोषणा कर दी थी। फिर महाराष्ट्र की पहली मुख्य महिला मुख्य सचिव के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो महाराष्ट्र की पहली महिला मुख्य सचिव के रूप में जो पदभार संभाला है वो संभाला है सुजीता सोनिक ने, that is option number D, आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर तीसवें सेना प्रमुख के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो तीसवें सेना प्रमुख के रूप में कार्यभार संभाला है उपेंद्र त्रिवेदी ने, जो कि स्थान लेंगे मनोज पांडे का। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप उसमें ध्यान रखेंगे कि तीसवें सेना प्रमुख यानी कि आर्मी चीफ ये बन चुके हैं उपेंद्र सिंह, जिन्होंने स्थान लिया है मनोज पांडे का। फिर तीसवीं सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी ये किसने जीती है? तो तीसवीं सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी ये जीती है किसने? जापान ने। और जापान ने फाइनल में पाकिस्तान को हराकर ये ट्रॉफी अपने नाम की है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे।
तो देखिए जापान ने फाइनल में पेनल्टी शूटआउट में पाकिस्तान को चार एक से हराकर पह-, अपनी पहली सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी ये जीत ली है। और 2024 में जापान, पाकिस्तान, कनाडा, दक्षिण कोरिया, न्यूजीलैंड और मेजबान टीम यानी कि मलेशिया, इन लोगों ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था। फिर किस संगठन ने महिलाओं के खिलाफ हिंसा से निपटने के लिए पहला कानून यहाँ पर अपनाया है? तो हिंसा से निपटने के लिए पहला कानून ये बनाया है किसने? ये बनाया है यूरोपीय यूनियन यानी कि यूरोपियन संघ ने। तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए यूरोपीय संघ ने महिलाओं के खिलाफ हिंसा से निपटने के लिए अपना पहला कानून अपनाया है और कानून में यूरोपीय संघ के देशों को महिला जननांग विकृति, जबरन विवाह और साथ ही में ऑनलाइन उत्पीड़न को अपराध मानने की आवश्यकता इस पर जोर दिया है। और यूरोपीय संघ ने आयोग ने आ, मतलब यूरोपीय संघ आयोग ने 2022 में कानून का ये प्रस्ताव रखा था, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर भारत के पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने, या फिर आपसे कोई पूछे कि रिसेंटली जो ग्रैंड मास्टर हैं वो कौन बने हैं एटी फिफ्थ नंबर के, तो ये बन गए हैं कौन? नाम है इनका P Shyam Nikhil. That is option number जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि जो पी श्याम निखिल हैं वो बन गए हैं कौन? भारत के पचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर। अगला क्वेश्चन है इंडियन सुपर लीग 2023-24 का खिताब ये किसने जीता है? तो इंडियन सुपर लीग 2023-24 का खिताब ये जीता है मुंबई सिटी ने। दैट इज ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो विजेता टीम है मुंबई सिटी और उप विजेता है यहाँ पर मोहन बगान। फिर यूनिसेफ इंडिया के लिए नेशनल एम्बेसडर ये किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त हुई हैं Kareena Kapoor Khan. That is option number A आप इसमें ध्यान रखेंगे कि यूनिसेफ इंडिया के लिए नेशनल एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया किसको? करीना कपूर खान को। इससे पहले 2014 से ये इस संगठन के साथ में जुड़ी हुई है और एज एन सेलिब्रिटी एडवोकेट इन्होंने यहाँ पर कार्य भी किया है। फिर अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अनुमोदन यानी कि उसे रेटिफाई करने वाला नाइन्टी सेवेंथवा सदस्य देश कौन सा बना है? तो ये रिसेंटली बना था Panama. That is option number B आपस में ध्यान रखेंगे। अगर हम बात करें इंटरनेशनल सोलर अलायंस की तो इसकी स्थापना हुई थी 2015 में, अध्यक्ष थे इसके आर के सिंह और हेडक्वार्टर है इसका गुरुग्राम हरियाणा में। फिर गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश ये कौन सा बना है? तो देखिए गर्भपात को संवैधानिक यानी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बनाने वाला दुनिया का पहला देश ये बन गया है कौन सा? ये बन गया है France. That is option number जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए मार्च 2024 में फ्रांस में गर्भपात कराना अब संवैधानिक अधिकार यहाँ पर बना दिया गया और फ्रांस दुनिया का पहला देश है जिसने गर्भपात कराने का अधिकार ये अपने संविधान में शामिल किया है और गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने के लिए फ्रांस के 1958 के संविधान में संशोधन भी किया गया है। तो ध्यान रहेगा दुनिया का पहला देश जिसने कि गर्भपात को यानी कि अबॉर्शन को एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट यहाँ पर बनाया है तो वो बन गया है कौन सा देश? That is France.
फिर हरियाणा के ग्यारहवें मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो हरियाणा के ग्यारहवें मुख्यमंत्री बन गए हैं Nayab Singh Saini, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर Ramvilas Paswan the weather vane of Indian politics नामक पुस्तक की किसने लिखी है? तो Ramvilas Paswan the weather vane of Indian politics इस पुस्तक के लेखक है Shobhana K Nair, that is option number D, आपस में ध्यान रखिएगा। और इन्हीं के जो बेटे हैं चिराग पासवान, वो रिसेंटली अभी हाँ, मोदी कैबिनेट में शामिल हुए हैं। ठीक है, और आपको बताना है कि चिराग पासवान के पास में कौन सी मिनिस्ट्री यहाँ पर एलोकेटेड की हुई है, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताओगे। तो ध्यान रहेगा, Ramvilas Paswan the weather vane of Indian politics इस पुस्तक के लेखक हैं शोभना के नायर। फिर सातवीं बार संतोष ट्रॉफी 2023-24 का खिताब ये किसने जीता है? तो सातवीं बार ये खिताब जीत लिया सर्विसेज ने, that is option number A, आपस में ध्यान रखिएगा। इसका आयोजन हुआ था गोल्डन जुबली स्टेडियम अरुणाचल प्रदेश में। संस्करण था इसका सतहत्तरवां, उपविजेता है यहाँ पर गोवा। सबसे सफल टीम है पश्चिम बंगाल जिसने बत्तीस बार ये खिताब अपने नाम किया। आयोजनकर्ता की बात करें तो अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के द्वारा इसको आयोजित किया जाता है और इसके अध्यक्ष कौन है? कल्याण चौबे। फिर प्रसार भारती के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो प्रसार भारती के नए अध्यक्ष बन गए हैं Navneet Kumar Sehgal, that is option number A, आपस में ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करें नवनीत कुमार सहगल की तो ये स्थान लेंगे ए सूर्य प्रकाश का। प्रसार भारती की बात करें तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल तो नहीं बल्कि एक सावधिक यानी कि स्टैट्यूटरी ऑटोनोमस बॉडी है और ये एक सरकारी प्रसारण केंद्र है जिसकी स्थापना हुई थी तेईस नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में। फिर निन्यानवे तानसेन संगीत समारोह 2023 में तानसेन सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है पंडित गणपति भट्ट को, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा संगीत सम्राट तानसेन के नाम से स्थापित यह सम्मान भारतीय शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में सर्वोच्च राष्ट्रीय संगीत सम्मान है, जिसमें कि जो विजेता होते हैं उनको पाँच लाख रुपए, शॉल, श्रीफल और साथ में एक प्रशस्ति पत्र भी यहाँ पर दिया जाता है। फिर है सी I S F यानी कि केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की पहली महिला प्रमुख कौन बनी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये बनी है Neena Singh, that is option number B. C I S F की बात करें, स्थापना हुई थी 1969, मुख्यालय नई दिल्ली में और अध्यक्ष हैं इसके कौन? नीना सिंह। फिर है जनवरी 2024 को भारत का पहला एक्सरे पोलरीमीटर उपग्रह ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया था इसरो ने, that is option number A, आपस में ध्यान रखेंगे। और इसका बेसिकली पर्पस था जो एक्सरे स्रोत के ध्रुवीकरण की जांच करना और ब्लैक होल के रहस्यों को अध्ययन करना। इससे पहले ऑलरेडी एक्सरे को एस एक्सरे को समझने के लिए नासा के द्वारा भी एक उपग्रह भेजा गया जिसका नाम था I X P E, that is imaging X-ray polarimeter explorer. तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर झारखंड के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो ये बन गए हैं वापस से हेमंत सोरेन, जिन्होंने की थर्ड टर्म यहाँ पर अपना संभाला है। और इनको शपथ दिलाई है किसने? राज्यपाल सी पी राधाकृष्णन ने।
फिर भारत सरकार के द्वारा प्रोजेक्ट परी ये कहाँ पर लॉन्च किया गया है? तो प्रोजेक्ट पारी या फिर परी की बात करें तो ये लॉन्च हुआ है दिल्ली में। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि फोर्टी सिक्स सेशन जो है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी का वो होने हुआ है कहाँ पर? दिल्ली में। और उसी के उपलक्ष्य में दिल्ली को सजाने की बात हुई, जिसके उपलक्ष्य में प्रोजेक्ट पारी की शुरुआत यहाँ पर की गई है। प्रोजेक्ट पारी यानी कि पब्लिक आर्ट ऑफ इंडिया, और इसमें केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने इस परियोजना की शुरुआत की है, जिसमें ललित कला अकादमी और साथ ही में राष्ट्रीय आधुनिक कला गैलरी के सहयोग से इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। फिर भारत के पैंतीसवें विदेश सचिव ये किसे चुना गया है? तो भारत के पैंतीसवें विदेश सचिव काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये बने हैं विक्रम मिस्त्री। और ये ध्यान रखिएगा, पहले विनय कुमार क्वात्रा थे, उनकी जगह अब आ गए हैं विक्रम मिस्त्री, और जो विनय कुमार क्वात्रा है ये बन गए हैं अमेरिका के अभी राजदूत। तो ये भी आपस में ध्यान रखिएगा। तो देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में इनकी नियुक्ति यहाँ पर की गई है और ये स्थान लेंगे किसका? विनय कुमार क्वात्रा का। फिर एसबीआई के अगले चेयरमैन के रूप में किसकी नियुक्ति की जाएगी? तो अभी तो है दिनेश कुमार खारा, लेकिन हम अगले जो बनेंगे वो नाम फाइनलाइज किया गया है चल्ला श्रीनिवासुलू सेट्टी का। फिर पुरुषों के T twenty international allrounder ranking में टॉप पर कौन रहे हैं? तो ये रहे हैं Hardik Pandya, that is option number जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखिएगा। और ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी भारतीय को ऑलराउंडर की कैटेगरी में ये उपलब्धि यहाँ पर हासिल हुई हो। तो ध्यान रहेगा, ऑलराउंडर की कैटेगरी में टॉप पर रहे हैं कौन? हार्दिक पांड्या। फिर पहला के सरस्वती अम्मा पुरस्कार ये किसे प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया पी गीता को, that is option number A. और पी गीता को एम टी वासुदेवन नायर की पटकथाओं पर आधारित उनकी कृति आन थकुचल के लिए ये पुरस्कार यहाँ पर दिया गया है। फिर शंघाई सहयोग संगठन के दसवें पूर्ण सदस्य के रूप में कौन शामिल हुआ है? तो ये शामिल हुआ है Belarus, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए, एससीओ की अभी मीटिंग हुई थी चौबीसवीं, उसमें कहाँ पर हुई थी? कजाकिस्तान के अस्ताना में, जिसमें भारत को रिप्रेजेंट किया था एस जयशंकर ने, जो कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं। और इसको होस्ट किया था किसने? मेजबानी की थी कजाकिस्तान के राष्ट्रपति कासिम जोमार्ट टोकायेव ने। और उसी में ये फैसला लिया गया कि जो दसवां पूर्ण सदस्य यहाँ पर शामिल हुआ है वो हुआ है बेलारूस। इससे पहले जो नाइन्थ कंट्री शामिल हुई थी वो थी कौन सी? ईरान। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हुए हैं doctor B N Gangadhar, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखना है। फिर ईरान के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ईरान के नए राष्ट्रपति ये बन गए हैं Masoud Pezeshkian, that is option number A. तो देखिए, आप सभी को मालूम होगा कि जो इब्राहिम रईसी थे, इससे पहले वाले जो इनके राष्ट्रपति थे आठवें नंबर के, तो उनका प्लेन क्रैश में निधन हो गया था। तो उसी के बाद में फिर से यहाँ के जो राष्ट्रपति चुने गए हैं वो चुने गए हैं कौन? मसूद पेज़ेश्कियान। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है।
फिर Manoj Vajpayee the definitive biography पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए Manoj Vajpayee the definitive biography पुस्तक के लेखक है Piyush Pandey, that is option number A. फिर है विकलांग छात्रों के लिए पूर्वी भारत का पहला विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो ये होगा झारखंड के रांची में, that is option number D. तो देखिए रांची में विकलांग छात्रों के लिए पूर्वी भारत का पहला विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा। और शिक्षा मंत्री जो है चंपई सोरेन ने शिक्षा के बुनियादी ढांचे में सुधार के निर्देश दिए और जमशेदपुर में पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय की प्रगति की समीक्षा भी यहाँ पर की है। फिर डीक सोफ हाल ही में किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो डीक सोफ की बात करें तो नीदरलैंड के ये वहाँ पर प्रधानमंत्री बने हैं, तो ऑप्शन नंबर ए आपस में ध्यान रखिएगा। इससे पहले जो थे मार्क रूट, उनका इन्होंने स्थान लिया है, अब मार्क रूट ये बन गए हैं नाटो के महासचिव। तो ये ध्यान रखिएगा कि जो पहले वहाँ के प्राइम, प्राइम मिनिस्टर थे मार्क रूट, अब वो बन गए हैं नाटो के महासचिव और उनकी जगह पर स्थान ले लिया किसने? डीक सूफ ने। फिर सतहत्तरवें लोकार्नो फिल्म फेस्टिवल में प्रतिष्ठित लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया? तो ये हुए हैं भारतीय actor Shahrukh Khan, that is option number A. फिर है पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश ये कौन बने हैं? तो ये बने हैं Sheel Nagu, that is option number A. फिर 2024-25 के कार्यकाल के लिए news broadcaster and digital association के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो ये चुने गए हैं Rajat Sharma, that is option number B. फिर केंद्र सरकार ने किस दिन को संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाने का फैसला लिया है? तो संविधान हत्या दिवस को मनाने का फैसला लिया गया है 25 जून को, क्योंकि इसी दिन इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी को इम्पोज किया था। तो उसी के उपलक्ष्य में केंद्र सरकार ने 25 जून को संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाने की घोषणा यहाँ पर कर दी है। तो ऑप्शन नंबर ए आपको उसमें ध्यान रखना है। तो देखिए केंद्र सरकार ने हर साल 25 जून को संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाने का फैसला लिया है और 25 जून को संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाने को लेकर भारत सरकार की ओर से एक अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। फिर एक कोपा अमेरिका का खिताब ये किस देश ने जीता है? तो कोपा अमेरिका का खिताब ये जीता है किसने? अर्जेंटीना ने, that is option number C आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए 15 जुलाई 2024 को यूएसए के शहर मियामी में स्थित हार्ड रॉक स्टेडियम में खेले गए 48वें कोपा अमेरिका के फाइनल में अर्जेंटीना ने कोलंबिया को 1-0 से हराकर सोलहवां कोपा अमेरिका फुटबॉल खिताब यहाँ पर जीत लिया। तो ध्यान रहेगा अर्जेंटीना ने जीता है, कोलंबिया को हराया है, कहाँ पर हुए थे? अमेरिका में, कौन सा था? सोलहवां, लेकिन संस्करण की बात करें तो ये था अड़तालीसवां। तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर नेपाल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो नेपाल के नए प्रधानमंत्री की बात करें ये बन गए हैं KP Sharma Oli, that is option number B.
फिर विंबलडन पुरुष एकल खिताब 2024 ये किसने जीता है? तो विंबलडन पुरुष एकल खिताब की बात करें, ये जीता है स्पेन ने, that is sorry Carlo Carlos Alcaraz ने जीता है, लेकिन ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं बेसिकली ये पूछा है, तो ये बिलोंग करते हैं स्पेन से। तो ऑप्शन नंबर सी आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए स्पेन के कार्लोस अल्कराज है, इन्होंने ही सात बार के चैंपियन नोवाक जोकोविच जो कि बिलोंग करते हैं सर्बिया से, उनको यहाँ पर हराया है। तो ध्यान रहेगा कार्लोस अल्कराज ने विंबलडन पुरुष एकल का खिताब जीता है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? स्पेन से। हराया है किसको? नोवाक जोकोविच को, जो कि बिलोंग करते हैं सर्बिया से। फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य में भारत की सबसे लंबी शहरी सुरंग परियोजना की नींव रखी है? तो ये रखी है कहाँ पर? महाराष्ट्र में, that is option number D, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए पीएम मोदी ने मुंबई में भारत की सबसे लंबी और बड़ी शहरी सुरंग परियोजना की नींव रखी है। मुंबई महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण द्वारा संचालित 16,000 करोड़ रुपए की ठाणे बोरीवली ट्विन टनल परियोजना यात्रा समय को एक घंटे से घटाकर केवल 12 मिनट ही कर देगी। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर किस भारतीय अभिनेत्री को हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड का ब्रांड एम्बेसडर ये नियुक्त किया गया? तो ये हुई है Deepika Padukone, that is option number A. अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष चुने गए हैं doctor Arvind Panagariya, that is option number B. तो देखिए पंद्रह वित्त आयोग के अध्यक्ष बने हैं एन के सिंह, मतलब वो थे एन के सिंह थे, और अभी सोलहवां फाइनेंस कमीशन चला है जिसके अभी अध्यक्ष बन गए हैं डॉक्टर अरविंद पनगड़िया। अगर हम बात करें फाइनेंस कमीशन की तो एक कॉन्स्टिट्यूशन इंस्टीट्यूशन है जो कि आता है 280 आर्टिकल में, और इसका बेसिकली पर्पस होता है कि राज्य और केंद्र के बीच में पैसा कैसे बटेगा, कितना बटेगा और उसकी देख रेख बेसिकली करता है। फिर समलैंगिक विवाह को वैध बनाने वाला दक्षिण पूर्व एशियाई देश ये कौन सा है? तो देखिए अगर हम बात करें समलैंगिक विवाह को वैध बनाने वाला दक्षिण पूर्व एशियाई देश पहला, तो ये बन गया है Thailand, that is option number A. तो देखिए दक्षिण पूर्व तो ये पहला है, लेकिन अगर हम बात करें कि एशियाई देश तो ये थर्ड नंबर पर आएगा। इससे पहले जो ताइवान है 2019 में और नेपाल ने 2023 में समलैंगिक समलैंगिक विवाह को यहाँ पर वैध बना दिया था। फिर संयुक्त राष्ट्र भूमि नायक के रूप में किसे सम्मानित किया गया? तो संयुक्त राष्ट्र भूमि नायक के रूप में सम्मानित हुए हैं Siddharth Siddhesh Sakore, that is option number B, आपस में ध्यान रखिएगा। फिर है भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान the order of Druk Gyalpo प्राप्त करने वाले पहले विदेशी शासनाध्यक्ष, जैसे कि इमेज में आप देख ही रहे हैं, कौन है? Narendra Modi, that is option number C. फिर यूरो कप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है किसने? स्पेन ने, that is option number A, आपस में ध्यान रखिएगा। तो स्पेन की पुरुष फुटबॉल टीम जिसे ला रोजा के नाम से भी जानते हैं, उसने 14 जुलाई 2024 को बर्लिन के ओलंपिया स्टेडियम स्टेडियम में खेले गए फाइनल में इंग्लैंड को 2-1 से हराकर अपनी चौथी यूईएफए यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप या फिर यूरो कप यहाँ पर जीत लिया है।
फिर है विंबलडन महिला एकल 2024 का खिताब किसने जीता? ये जीता है बारबोरा क्रेस क्रेजिकोवा ने, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखिएगा। और ये बिलोंग करती है चेक रिपब्लिक से। अभी देखिए ये तो फीमेल कैटेगरी से, मेल कैटेगरी अभी हमने डिस्कस की, किसने जीता था? कार्लोस ने जीता था। कहाँ से बिलोंग करते थे? स्पेन से। और किसको हराया था? नोवाक जोकोविच को हराया था, जो कि बिलोंग करते थे सर्बिया से। और फीमेल कैटेगरी की बात करें तो बारबोरा ने जीता है, चेक गणराज्य से बिलोंग करती है और हराया किसको? जैस्मीन पाओलिनी को। अब आप मुझे बताओगे कि ये किस कंट्री से बिलोंग करती हैं। फिर है वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लीजेंड्स का खिताब ये किसने जीता है? ये जीत लिया है भारत ने, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखिएगा। और इन्होंने फाइनल में पाकिस्तान को पाँच विकेट से हराकर ये खिताब अपने नाम किया है। फिर नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली है? तो नौवीं बार बिहार में मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है नीतीश कुमार ने, that is option number C, आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है? तो गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है France, that is option number A. तो देखिए महिलाओं को गर्भपात का संवैधानिक अधिकार देने वाला फ्रांस विश्व का पहला देश यहाँ पर बन गया और फ्रांस के संविधान में गर्भपात के अधिकार को शामिल किया गया है। फ्रांस की 80 फीसदी आबादी गर्भपात के समर्थन में अमेरिका और अन्य देशों की तुलना में फ्रांस में गर्भपात अधिकारों को लेकर अधिक सजगता है। तो ध्यान रहेगा, first country to legalise the abortion और कह सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशनलाइज द अबॉर्शन, तो ये बन गया है आपका फ्रांस। फिर मार्च 2024 में किस राज्य ने विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना शुरुआत की शुरुआत की है? तो विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना की शुरुआत ये की है किसने? झारखंड ने, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए झारखंड सरकार राज्य विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना शुरू करने के लिए पूरी तरह तैयार है और इसमें इसकी जो प्रोत्साहन राशि है वो होगी दो लाख रुपए। फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन ये कहाँ पर किया है? तो अंडर वाटर जो मेट्रो सेवा का उद्घाटन है ये कहाँ पर किया है? तो ये किया है वेस्ट बंगाल में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप उसमें ध्यान रखेंगे। फिर है वैश्विक जैन शांति राजदूत से किसे सम्मानित किया गया? तो अगर हम बात करें वैश्विक जैन शांति राजदूत के रूप में सम्मानित किए गए हैं Acharya Lokesh Muni, that is option number A. तो देखिए अहिंसा विश्व भारती और विश्व शांति केंद्र के संस्थापक जैन मुनि आचार्य लोकेश को वैश्विक जैन शांति राजदूत के रूप में सम्मानित किया गया और समारोह जो है वो बेसिकली कर्नाटक के हुबली वरूर में किया गया, जिसका आयोजन जैन तीर्थ केंद्र नवग्रह तीर्थ क्षेत्र द्वारा किया गया और देश के विदेश मंत्री एस शंकर एस जयशंकर के द्वारा जैन मुनि को इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। फिर भारत का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो देखिए पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र इसका उद्घाटन हुआ है कहाँ पर? बिहार में, that is option number A.
फिर हंगरी के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो हंगरी के नए राष्ट्रपति बने हैं Tamas Sulyok, that is option number D. फिर किस राज्य में चापचार कुट त्योहार ये मनाया गया? तो चापचर कुट त्योहार की बात करें, ये बना है मिजोरम में, that is option number B. फिर चक्षु प्लेटफॉर्म ये किसने लॉन्च किया? जो चक्षु प्लेटफॉर्म की बात करें, ये लॉन्च किया डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन यानी कि दूरसंचार विभाग ने। इसका पर्पस क्या है? तो बेसिकली जो पोर्टल है वो फर्जी कॉल और मैसेज करके लोगों के ठगने वाले पर कार्रवाई करता है और इसमें लोग जो संदिग्ध मैसेज नंबर और फिशिंग करते हैं उसको बेसिकली एक रोकने का प्रयास है। तो ये याद रखिएगा, चक्षु प्लेटफॉर्म इज फॉर फर्जी call and messages and this is operated by या फिर this is launch by whom, तो दूरसंचार विभाग यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन। फिर किस मंत्रालय ने my C G H S I O S app ये लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया किसने? स्वास्थ्य मंत्रालय ने, that is option number B, आपस में ध्यान रखिएगा। तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस ऐप को लॉन्च किया। इस ये ऐप जो है बेसिकली सी जी एच एस यानी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम्स हैं उनके लाभार्थियों को उनकी उंगलियों पर आवश्यक स्वास्थ्य सुविधाएं तक सहज पहुंच के एक सशक्त बनाता है। तो बेसिकली काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है, तो ध्यान रखिएगा किसके अंतर्गत आता है, तो यह आता है स्वास्थ्य मंत्रालय के अंतर्गत। फिर जापान ने किस देश के पर्यटकों के लिए ई वीज़ा की शुरुआत की है? तो जापान ने बेसिकली भारत के लिए यहाँ पर ई वीज़ा की शुरुआत की है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपस में ध्यान रखिएगा। तो देखिए जापान ने केवल भारतीय पर्यटकों के लिए ई वीज़ा की शुरुआत की है। जापान ने भारतीयों के लिए ई वीज़ा लॉन्च किया जो कि एफ पी एस ग्लोबल के माध्यम से आवेदन करके भौतिक वीज़ा सिस्टम के बिना पर्यटन के लिए नब्बे दिनों के प्रवास को सक्षम बनाता है। फिर एक कठिया गेहूं जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया किस राज्य से संबंधित है? तो इसका संबंध है उत्तर प्रदेश से, that is option number C, आपस में ध्यान रखिएगा। फिर कैंसर के लिए भारत की पहले घरेलू जीन थेरेपी की शुरुआत कहाँ पर हुई है? तो कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी की शुरुआत हुई है आईआईटी बॉम्बे में, that is option number A, आपस में ध्यान रखिएगा। और इसको लॉन्च किया या फिर इसकी शुरुआत किया किसने? भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने। कहाँ पर? आईआईटी बॉम्बे में कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी की शुरुआत। फिर देश का पहला तांबे से बना राष्ट्रपति महात्मा गांधी को समर्पित बापू टावर ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो ये हुआ है बिहार में, that is option number B, आपस में ध्यान रखिएगा। तो देखिए राष्ट्रपति राष्ट्रपिता सॉरी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को समर्पित देश का पहला सबसे बड़ा बापू टावर बिहार के पटना में बनाया गया है और बापू टावर पटना के गर्दनीबाग में स्थित है और इसकी ऊंचाई है लगभग 120 फीट और ये छह मंजिला टावर है। फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मां कामाख्या मंदिर कॉरिडोर का शिलान्यास ये कहाँ पर किया है? तो मां कामाख्या मंदिर कॉरिडोर का शिलान्यास अभी ये कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है बेसिकली असम में, that is option number D, आपस में ध्यान रखिएगा। और प्रधानमंत्री जी ने गुवाहाटी के वेटरनरी कॉलेज ग्राउंड में मां कामाख्या मंदिर कॉरिडोर समेत असम में ग्यारह हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा के प्रोजेक्ट का शिलान्यास किया है, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा।
फिर भारत के लिए किस पड़ोसी देश ने अपने नोट पर विवादित नक्शा लगाया है? तो ये लगाया किसने? नेपाल ने। That is option number C, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए नेपाल ने अपने सौ रुपये के लिए नए नोट पर विवादित नक्शा जारी किया और नेपाल ने भारत के कब्जे वाले तीन क्षेत्र कालापानी, लिपुलेख और लिम्पू लिम्पियाधुरा को अपने सौ रुपये से मतलब सौ रुपये के नोट पर यहाँ पर दिखाया है। फिर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बार एसोसिएशन कमेटी में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीटों यहाँ पर आरक्षित की गई हैं? तो वुमेन के लिए जो सीट यहाँ पर रिजर्व की गई है according to bar association committee, तो ये की गई है thirty three percent, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बार एसोसिएशन कमेटी में महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत सीटें आरक्षित की गई हैं और नए नियम के अनुसार कार्यकारी समिति में नौ में से न्यूनतम तीन पद और वरिष्ठ कार्यकारी सदस्यों के छः से छः में से लगभग दो पद यहाँ पर आरक्षित होंगे सिर्फ और सिर्फ किसके लिए? महिलाओं के लिए। फिर जीएसटी अपीलीय न्यायाधिकरण के प्रमुख यहाँ पर कौन नियुक्त किए गए हैं? तो जीएसटी अपीलीय न्यायाधिकरण की बात करें तो इसके अध्यक्ष बने गए हैं या फिर इसके प्रमुख बने हैं कौन? Sanjay Kumar Mishra, that is option number C. फिर अप्रैल 2024 में कहा कि पत्रकारों को यूनेस्को गिलर्मो कैनो पुरस्कार 2024 यहाँ पर दिया गया? तो ये दिया गया फिलिस्तीन को, that is option number A, आपस में ध्यान रखिएगा। तो गाजा में फिलिस्तीनी पत्रकारों को यूनेस्को गिलर्मो कैनो पुरस्कार 2024 मिला है और एकजुटता और मान्यता के संकेत में गाजा में संकट को कवर करने वाले फिलिस्तीनी पत्रकारों को 2024 UNESCO Guillermo Cano world press freedom पुरस्कार के विजेताओं का नाम यहाँ पर घोषित किया गया है। फिर है कांस फिल्म फेस्टिवल में फिल्म आ, किस अभिनेत्री को मानद पाम डी और पुरस्कार प्रदान किया गया? ये प्रदान किया गया Meryl Streep, that is option number D. फिर किस देश ने युवाओं के लिए सैन्य सेवा अनिवार्य यहाँ पर कर दी है? तो सैन्य सेवा यहाँ पर अनिवार्य कर दी है म्यांमार ने, that is option number D, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए म्यांमार की सेना ने अपने सभी युवाओं के लिए सैन्य सेवा अनिवार्य कर दी है, जिसमें 18 से 35 वर्ष की आयु के सभी पुरुष और 18 से 23 वर्ष की आयु की महिलाओं को दो साल तक यहाँ पर सेवा देनी होगी। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाते हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बात करें मनता है 8 मार्च को, that is option number C. और इसकी थीम है महिलाओं को निवेश करें, मतलब महिलाओं सॉरी महिलाओं में निवेश करें और प्रगति में तेजी लाएं। जैसे होता है ना कि आप वुमेन्स को पढ़ाते हो जितना ज़्यादा तो उतनी ज़्यादा हमारी कंट्री ग्रोथ करती है, ठीक है। तो वैसे यहाँ पर थीम है कि invest in women accelerate the progress, और इस दिन को मनाने की शुरुआत हुई थी 1909 में। फिर डाकपत्र से मतदान करने की सुविधा के लिए चुनाव आयोग के द्वारा कितनी आयु यहाँ पर निर्धारित की गई थी? तो ये थी पिचासी वर्ष, दैट इज ऑप्शन डी. पहले ये हुआ करती थी अस्सी वर्ष, लेकिन इसको बढ़ाकर कर दिया गया है पिचासी वर्ष। फिर राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में फर्स्ट प्राइज किसने जीता है? ये जीता यतिन भास्कर दुग्गल ने, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखिएगा। और रिसेंटली जो यूके पीसीएस का एग्जाम हुआ था 2024 में, आ, उसमें भी ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया। फोर्टीन जुलाई को आई थिंक एग्जाम था और उसमें क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, तो आपको ध्यान रखना है कि राष्ट्रीय युवा संसद पुरस्कार 2024 में फर्स्ट प्राइज मिला है यतिन भास्कर दुग्गल को। हरियाणा से बिलोंग करते हैं, जबकि वैष्णव पिचाई जो कि तमिलनाडु से दूसरा पुरस्कार मिला और राजस्थान के कनिष्का शर्मा को तीसरा पुरस्कार यहाँ पर दिया गया। फिर सात मार्च 2024 को कौन सा देश नाटो का बत्तीसवां आधिकारिक सदस्य यहाँ पर बना है? ये बन गया है Sweden, that is option number B. और ये आपको ध्यान रखना है जो यूपीएससी का ईपीएफओ पेपर हुआ था सात जुलाई को, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि बत्तीसवां आधिकारिक देश कौन सा बना है नाटो का, तो ध्यान रखना ये है आपका स्वीडन। फिर किस राज्य के आदिवासी पोशाक रेशा को जीआई टैग यहाँ पर प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया त्रिपुरा को, that is option number D, मतलब त्रिपुरा की है ये रीशा उसको। फिर है सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर ये कौन बनी है? तो ये बनी है Suman Kumari, that is option number D. And again UKPCS के एग्जाम में ये पूछा गया था, तो इसको आपको ध्यान रखना है। ये मैं इसलिए आपको बता रही हूँ क्योंकि जितने भी क्वेश्चंस मैं यहाँ पर डिस्कस कर रही हूँ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं सोचना है कि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, कोई ना कोई एग्जाम से पूछे गए हैं और बहुत हाई चांसेस है कि आगे आने आने आगे आने वाले एग्जाम से भी ये पूछे जाएँ, तो आपको ज़रूर से पढ़ना है, ज़रूर से याद रखना है। दो तीन बार बस इसको रिवाइज कर लेंगे तो आपको सारे क्वेश्चन यहाँ पर आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो ध्यान रहेगा सुमन कुमारी ये बनी है महिला स्नाइपर बीएसएफ में पहली महिला स्नाइपर। और इसके अलावा कुछ क्वेश्चन अगर बच भी जाता है तो उनको हम डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में लेके आएंगे, तो आपका वो पूरा होलिस्टिक यहाँ पर कवर होगा। बस आप जुड़े रहिए हमारे साथ में, इस बात का आपको ध्यान रखना है। फिर किस भारतीय हस्ती को यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात का गोल्डन वीज़ा यहाँ पर प्रदान किया गया हाल ही में? तो ये हुआ है किसको? आनंद कुमार को, that is option number B. हालांकि इससे पहले भी कई लोगों को यहाँ पर मिला हुआ है, लेकिन रिसेंट की बात करें तो ये मिल गया किसको? आनंद कुमार को। बिहार के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि स्पेसिफिकली सुपर थर्टी के संस्थापक ही आनंद कुमार, तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि बिहार से काफ़ी इनका मेल जोल है इस वजह से। और इससे पहले अभिनेता शाहरुख खान को, सलमान खान को, संजय दत्त को, इनको यहाँ पर गोल्डन वीज़ा मिल चुका है। फिर है ओजलस बैक्टोनॉफ किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये बन गए कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री, that is option number A. फिर है भारत रत्न 2024 से कितने लोगों को दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा पांच लोगों को, that is option number C. कौन कौन से? कर्पूरी ठाकुर, मतलब दे दिया जा चुका है, जो कि पूर्व मुख्यमंत्री थे बिहार के। लाल कृष्ण आडवाणी उप प्रधानमंत्री रह चुके हैं भारत के। नरसिम्हा राव पूर्व प्रधानमंत्री थे। चौधरी चरण सिंह ये भी पूर्व प्रधानमंत्री थे। और एम एस स्वामीनाथन ये हरित क्रांति के जनक के रूप में हम इन्हें जानते थे। तो इन पांचों को इस बार दिया गया है भारत रत्न 2024। फिर है बिस्लेरी लिमोनाटा का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो बिस्लेरी लिमोनाटा का ब्रांड एम्बेसडर ये बन गए हैं कौन? Aditya Roy Kapur, that is option number A.
फिर E Y entrepreneur of the year award 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किए गए हैं Vellayan Subbiah, that is option number C, आप इसमें ध्यान रखिएगा। और ये पुरस्कार पाने वाले चौथे भारतीय यहाँ पर बन गए हैं। इससे पहले इन्फोसिस के N R Narayan Murthy, Kotak finance के उदय कोटक और बायोकेन लिमिटेड के किरण मजूमदार शो को इस सूची में यहाँ पर शामिल किया गया है। फिर बीस वर्षों में पुणे चुने जाने वाले पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं Om Birla, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 600 छक्के लगाने वाले दुनिया के पहले क्रिकेट खिलाड़ी ये बन गए हैं Rohit Sharma, that is option number B. Ireland के सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये बन गए साइमन हैरिस, तो ये आप इसमें ध्यान रखिएगा। और इन्होंने किसका रिकॉर्ड यहाँ पर तोड़ा है? तो उन्होंने इससे पहले जो लियो वराडकर थे उनका रिकॉर्ड यहाँ पर तोड़ा है। फिर है वैश्विक मीडिया पुरस्कार 2024 किसने जीता है? तो वैश्विक मीडिया पुरस्कार 2024 जीता है सना ने, that is option number D. और ये एक एआई एंकर है, यानी कि भारत की पहली एआई एंकर है जो कि इंडिया टुडे ग्रुप ने यहाँ पे पेश की थी और इसी को ही मिला है ग्लोबल मीडिया अवार्ड 2024। फिर किस राज्य या फिर यूटी की ब्रू जनजाति लोकसभा चुनाव में पहली बार भाग लेगी? तो ये कहाँ से है? तो ये है बेसिकली त्रिपुरा से, that is option number D. तो देखिए ब्रू प्रवासी पहली बार त्रिपुरा मतदाता केंद्र मतदाता के मतदाता के रूप में लोकसभा में भाग लेंगे और मिजोरम के लगभग सैंतीस हजार ब्रू प्रवासी जो अब त्रिपुरा में बस गए हैं उन्होंने लोकसभा में अपना वोट डाला और उन्होंने पहली बार त्रिपुरा के मतदाता के तौर पर लोकसभा चुनाव में वोट यहाँ पर डाला है। मेरे पुस्तक द विनर माइंडसेट के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं क्रिकेट खिलाड़ी शेन वॉटसन। कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये बिलोंग करते हैं ऑस्ट्रेलिया से। ध्यान रहेगा ऑप्शन नंबर बी इसका यहाँ पर सही हो जाएगा। अट्ठारहवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन बने हैं? तो ये बने हैं Bhartrihari Mahtab, that is option number B. Speaker की बात करें तो ये है ओम बिरला, जो कि स्पीकर हैं किसके? हमारे लोकसभा के, अट्ठारहवीं लोकसभा के। इससे पहले सत्रहवीं लोकसभा थी, उस पर उसके स्पीकर भी यही थे। और प्रोटेम स्पीकर की बात करें तो यह है भर्तृहरि महताब। फिर अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? तो ये बनी है Naima Khatun, that is option number B. तो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने प्रोफेसर नईमा खातून को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का कुलपति यहाँ पर नियुक्त किया गया और वो पहली महिला कुलपति है, इसलिए काफ़ी नाम यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये हो जाता है। फिर प्रबोवो सुबियांतो को किस देश का नया राष्ट्रपति नियुक्त किया गया? तो ये बने हैं कहाँ के? इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति, that is option number D, आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर किसने world press photo of the year 2024 पुरस्कार जीता है? तो world press photo of the year का पुरस्कार यहाँ पर जीता है किसने? मोहम्मद सलीम ने, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो मोहम्मद सलीम ने world press photo of the year 2024 का पुरस्कार जीता है और उन्होंने गाजा पट्टी में अपनी पाँच वर्षीय भतीजी के शव को गोद में ली हुई एक फिलिस्तीनी महिला को यहाँ पर दर्शाया गया और तस्वीर ली गई थी सत्रह अक्टूबर 2023 को, जब गाजा के खान यूनिस में एक परिवार फिलिस्तीनी इलाके में इजरायली बमबारी के दौरान मारे गए रिश्तेदारों की तलाश यहाँ पर कर रहा था।
और इसके अलावा देखिए हमारी कुछ रिसेंटली पीडीएफ जो लॉन्च हुई जिसमें जनवरी से जून का पूरा कंपाइलेशन है last 6 मंथ का, जिसमें मोर देन 5000 क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। इसके अलावा जून मंथ का Current Affairs है जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ जून मंथ यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, जिसने ऑलरेडी, अ, जनवरी से लेकर, अ, अप्रैल मई, मई तक का पूरा Current Affairs यहाँ पर ले लिया, तो वो सिर्फ और सिर्फ जून का यहाँ पर ले सकता है। जल्दी पूरा कंपाइलेशन जुलाई तक का भी हम यहाँ पर पेश करेंगे, जिसको आप लॉन्च, अ, अ, परचेज कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, अदरवाइज आप हमारी वेबसाइट जिसका नाम W W W dot Ravi books P D F dot com यहाँ पर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी की इन्फॉर्मेशन मैं at the end of the video में आपको डिस्कस करूँगी। अभी बढ़ लेते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा उसके बाद है राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। ये कब मनाते हैं? तो राष्ट्रीय पंचायती दिवस की बात करें तो ये मनाते हैं 24 अप्रैल को, that is option number C, आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए प्रतिवर्ष 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती दिवस हम मनाते हैं और भारत में पंचायती दिवस जो है बेसिकली काफ़ी, अ, टाइम से हम मनाते हैं। लाइक 1993 में आपने देखा होगा सेवेंटी थर्ड जब हमारा संविधान संशोधन हुआ तो उसके बाद से इसको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी या फिर आप कह सकते हैं हमारे संविधान का भाग बना दिया गया। तो तभी से हम इसको कह सकते हैं कि ये हम इसको एज अ राष्ट्रीय पंचायती दिवस हम इसको मनाते हैं। फिर अप्रैल 2024 में एएसआई का आर्यभट्ट पुरस्कार ये किसे प्रदान किया गया? तो देखिए 2024 की अगर हम बात करें तो उसमें एएसआई का जो आर्यभट्ट पुरस्कार है वो प्रदान किया गया है पावुलरी सुब्बा राव को, दैट इज ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपको इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए डॉक्टर पावुलरी सुब्बा राव को एएसआई का आर्यभट्ट पुरस्कार प्रदान किया गया और अनंत टेक्नोलॉजीज के सीईओ और चेयरमैन जो हैं डॉक्टर पावुलरी सुब्बा राव को एरोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के आर्यभट्ट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, फिर अप्रैल 2024 में शोम्पेन जनजाति ने कहा पहली बार चुनाव में ऐतिहासिक वोटिंग की है? तो ये ऐतिहासिक वोटिंग की है शोम्पेन जनजाति ने कहाँ पर? अंडमान निकोबार में, that is option number A आपको इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए शोम्पेन जनजाति ने अंडमान और निकोबार चुनाव में ऐतिहासिक वोटिंग की है और भारत के विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह में से एक जिसका नाम है शोम्पेन जनजाति ने पहली बार अंडमान और निकोबार लोकसभा क्षेत्र में वोट डालकर अपनी लोकतांत्रिक अधिकार का प्रयोग यहाँ पर किया है। तो ध्यान रहेगा शोम्पेन जनजाति कहाँ पर? अंडमान एंड निकोबार में इन्होंने वोट किया है। फिर आईपीएल इतिहास में 200 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए Yuzvendra Chahal, that is option number A. तो देखिए आईपीएल इतिहास में 200 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज ये बन गए हैं, नाम है इनका युजवेंद्र चहल।
फिर किस थीम के साथ में 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस ही मनाया गया है? तो देखिए अगर हम बात करें 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस ही मनाते हैं और इसकी थीम है इस बार की read your ways, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो 23 अप्रैल को ये मनाते हैं, रीड your ways इसकी थीम है और ये दिन पढ़ने, लिखने, अनुवाद करने, प्रकाशित करने और कॉपीराइट की सुरक्षा लाभों को बढ़ावा देने के लिए समर्पित है। फिर है हाइब्रिड पिच तकनीक का उपयोग करने वाला भारत का पहला स्टेडियम ये कौन सा है? तो ये है Dharamshala stadium, that is option number जो सी है वो आपको इसमें ध्यान रखना है कि धर्मशाला स्टेडियम वो पहला स्टेडियम बना है भारत का जिसने हाइब्रिड पिच तकनीक का उपयोग यहाँ पर किया है। फिर है भारत ने पहली बार किस देश को ब्रह्मोस मिसाइल का निर्यात किया है? तो ब्रह्मोस मिसाइल का पहली बार निर्यात भारत ने ये किया है फिलीपींस को, दैट इज ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपको उसमें ध्यान रखना है। तो भारत ने फिलीपींस को ब्रह्मोस मिसाइल की पहली खेप यहाँ पर सौंपी है और चीन का पड़ोसी देश जो है फिलीपींस इसमें दक्षिणी चीन सागर में तैनात करेगा इसको, और जिसे चीन की जो है वो काफ़ी टेंशन यहाँ पर बढ़ गई है। और ब्रह्मोस मिसाइल का नाम भारत की जो ब्रह्मपुत्र नदी है और साथ ही में रूस की मास्कोवा नदी, इनके नाम पर यहाँ पर पड़ा है। फिर आई इसरो प्रमुख जो है एस सोमनाथ ने कहाँ पर अंतरिक्ष सुरक्षा के लिए दिगंतारा मुख्यालय खोला है? तो अंतरिक्ष सुरक्षा के लिए दिगंतारा मुख्यालय ये खोला है बेंगलुरु में, that is option number C, आप इसमें ध्यान रखिएगा। और जो इसरो के प्रमुख हैं एस सोमनाथ, इन्होंने इसका उद्घाटन यहाँ पर किया है। फिर राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस यानी कि नेशनल सिविल सर्विस डे 2024 ये कब मनाया गया है? तो ये मनाया 21 अप्रैल को, that is option number A, आपस में ध्यान रखिएगा। और केंद्र सरकार हर साल प्रशासनिक सेवा से जुड़े अधिकारियों को सम्मानित करने के लिए इस दिन को इसे मनाते हैं और इसकी थीम है एम्पावरिंग सिटीजन एनहेंसिंग गवर्नेंस। फिर है फ्रांसीसी कार निर्माता सिट्रोएन ने भारत में ब्रांड एम्बेसडर ये किसे नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है एम एस धोनी को, that is option number B. फिर ये पर्यटक के रूप में अंतरिक्ष की यात्रा करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो देखिए पर्यटक के रूप में अंतरिक्ष की यात्रा करने वाले पहले भारतीय ये बन गए हैं Gopichand Thotakura, that is option number जो ए है वो आपको इसमें ध्यान रखना है कि गोपीचंद थोटाकुरा बन गए हैं पहले भारतीय जो कि पर्यटक के रूप में अंतरिक्ष की यात्रा करेंगे। और ये जो जेफ बेजोस की कंपनी है ब्लू ओरिजिन, उसके न्यू शेफर्ड 25 मिशन के लिए चालक दल के हिस्से के रूप में अंतरिक्ष की यात्रा यहाँ पर करेंगे। फिर है फ्रेंच ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब ये किसने जीता है? तो फ्रेंच ओपन की बात करें ये जीता है ईगा स्वेटेक ने, that is option number B.
और अगर हम बात करें ईगा स्वेटेक की तो उन्होंने महिला एकल के फाइनल में विश्व नंबर वन एक पोलैंड की ईगा स्वेटेक जो है इन्होंने बारहवीं वरीयता वाली इटली की जैस्मीन पाओलिनी को हराकर ये खिताब अपने नाम किया है। और ये इनका चौथा फ्रेंच ओपन का खिताब है और उन्होंने इससे पहले 2020 में, 2022 में और 2023 में ये चैंपियनशिप यहाँ पर जीती थी। मेरा वर्ल्ड क्राफ्ट काउंसिल ने किस शहर को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी का टैग यहाँ पर प्रदान किया है? तो वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी का जो टैग है वो प्रदान किया गया किसको? श्रीनगर को। That is option number D आपको इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए वर्ल्ड क्राफ्ट काउंसिल ने श्रीनगर शहर को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी टैग प्रदान किया और ये टैग डब्ल्यूसीसी के द्वारा दुनिया भर में सांस्कृतिक, आर्थिक और सामाजिक विकास में स्थानीय शिल्पकारों और समुदायों की महत्वपूर्ण भूमिका को मान्यता देने के लिए दिया जाता है। फिर किस शहर को आधिकारिक रूप से भारत का पहला यूनेस्को का साहित्य शहर यानी कि लिटरेचर सिटी ये यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया गया? तो ये किया गया कोझिकोड को, जो कि केरल में है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपको उसमें ध्यान रखना है। तो देखिए केरल के उत्तर में स्थित कोझिकोड शहर को आधिकारिक रूप से भारत का पहला यूनेस्को साहित्य का शहर यहाँ पर घोषित किया गया है और ये शहर अपनी समृद्ध सांस्कृतिक धरोहर के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है और इसकी घोषणा यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क के तहत की गई है, जिसे 2004 में शुरू किया गया था। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर राज्यसभा में सदन का नेता ये किसे नियुक्त किया गया है? तो राज्यसभा में सदन का नेता ये नियुक्त हुए हैं Jagat Prakash Nadda. That is option number जो ए है वो आपको इस पर ध्यान रखना है कि जेपी नड्डा को अभी राज्यसभा में लीडर ऑफ द हाउस यहाँ पर चुना गया है। फिर है भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त हुए Anil Kumar Lahoti, that is option number C. फिर है मलेशिया के सत्रहवें राजा कौन बने हैं? तो मलेशिया के सत्रहवें राजा ये बने हैं Sultan Ibrahim, that is option number A. आपको इसमें ध्यान रखना है कि मलेशिया कंट्री के सत्रहवें राजा ये बन गए हैं कौन? सुल्तान इब्राहिम। फिर है मैकर लैब्स एडुटेक कंपनी की मदद से किस राज्य में भारत की पहली एआई टीचर को लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया तिरुवनंतपुरम केरला में। तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखिएगा, उसका नाम क्या है टीचर का? आयरिस। फिर है भारत की पैरालंपिक समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं Devendra Jhajharia, that is option number B आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर है फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब ये किसने जीता है? तो ये जीता है किसने? पुरुष एकल का खिताब फ्रेंच ओपन में कार्लोस अल्कराज ने, that is option number A. और महिला एकल ये जीता है किसने? ईगा स्वेटेक ने। फिर अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद ने किसे सनातन शिरोमणि की उपाधि से सम्मानित किया है? तो सनातन शिरोमणि की उपाधि से सम्मानित हुए हैं Narendra Modi, that is option number B.
फिर ओला के सीईओ भाविश अग्रवाल का एआई स्टार्टअप देश का पहला एआई यूनिकॉर्न बना है, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है Krutrim, that is option number C. अगर हम बात करें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तो इसका अर्थ होता है बनावटी कृत्रिम तरीके से विकसित की गई बौद्धिक क्षमता। और यूनिकॉर्न की बात करें तो इसका मतलब होता है कि जब किसी भी स्टार्टअप का वैल्यूएशन ये एक अरब डॉलर से ज़्यादा हो जाता है तो उस कंडीशन में हम इसको यूनिकॉर्न स्टार्टअप कहते हैं। फिर Nelson Mandela life time achievement award से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो Nelson Mandela life time achievement award से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय बन गए हैं Vinod Ganatra, that is option number B आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए विनोद गनात्रा की बात करें तो बच्चों के सिनेमा में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए सातवें नेल्सन मंडेला बाल फिल्म महोत्सव में ये पुरस्कार उन्हें प्रदान किया गया और ये इस पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय यहाँ पर बन गए हैं। फिर है मालाबार नदी महोत्सव 2024 का आयोजन ये कहाँ पर किया गया है? तो ये हुआ है केरल में, that is option number C. फिर राज्य भवन बवाने, बनाने के लिए जम्मू कश्मीर में ज़मीन खरीदने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये बना है महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र बेसिकली वहाँ पर अपना राज्य भवन बनाएगा, जिस वजह से बेसिकली जम्मू कश्मीर में महाराष्ट्र ने ज़मीन वहाँ पर खरीदी है। तो ध्यान रहेगा ऑप्शन नंबर ए। फिर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में भारत के पहले विदेश जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया है? तो ये हुआ है मॉरिशस में, that is option number C, कि मॉरिशस में जो हमारे विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उन्होंने पहले विदेशी जन औषधि केंद्र का उद्घाटन यहाँ पर किया है। तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर महिला एशिया कप टी ट्वेंटी टूर्नामेंट ये कहाँ पर शुरू हुआ है? तो ये हुआ है श्रीलंका में, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर कौन सा देश 35 यूरोपीय देशों के लिए वीज़ा मुफ्त नीति लागू करेगा? तो ये लागू कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा बेसिकली यहाँ पर आपका कौन सा, बेलारूस। तो ऑप्शन नंबर ए आपको इसमें ध्यान रखना है कि जो बेलारूस है वो यहाँ पर 35 यूरोपीय देशों के लिए वीज़ा मुक्त नीति यहाँ पर लागू करेगा। अब बेलारूस का विदेश मंत्रालय 35 यूरोपीय देशों के लिए वीज़ा मुक्त नीति की शुरुआत करेगा और इसमें आपको क्या कर सकते हैं, यहाँ पर लोग बिना वीज़ा के लगभग 30 दिनों तक बेलारूस में रह सकते हैं। फिर किस राज्य ने अग्निवीरों को पुलिस भर्ती में 10% आरक्षण देने का ऐलान किया है? तो जो हरियाणा गवर्नमेंट है उसने बोला कि जो अग्निवीर हैं उनके पास क्या रहेगा, 10% का कोटा रहेगा, यानी कि 10% रिजर्व कर दिया गया उनको किस चीज़ में, पुलिस भर्ती में। तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो हरियाणा राज्य सरकार ने हाल ही में अग्निवीरों को माइनिंग गार्ड्स पुलिस भर्ती में 10% आरक्षण देने का ऐलान कर दिया है और साथ ही ग्रुप सी पदों पर होने वाली भर्तियों के लिए 5% का आरक्षण ये देने की भी घोषणा यहाँ पर की गई है।
फिर नेल्सन मंडेला दिवस ये कब मनाते हैं? तो नेल्सन मंडेला दिवस की बात करें तो ये मनता है अट्ठारह जुलाई को, that is option number B. और हर साल अट्ठारह जुलाई को हम इसलिए मनाते हैं क्योंकि इसी दिन इनका बर्थडे है, तो इसीलिए ये दिवस हम मनाते हैं। और पहली बार इसकी शुरुआत ये हुई थी दो हज़ार दस में। फिर एक किस देश ने अपनी पहली अंतरिक्ष एजेंसी लॉन्च की है और 2045 तक मंगल पर लैंडिंग करने की योजना भी ये बना रहा है? तो देखिए पहली अंतरिक्ष एजेंसी लॉन्च की है साउथ कोरिया ने, यानी कि दक्षिण कोरिया ने, किसके नाम से? कासा के नाम से। और 2045 तक ये मंगल ग्रह पर लैंडिंग होने की बात भी यहाँ पर कर रहा है। तो ध्यान रखिए ना, ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका इसमें सही हो जाएगा। तो देखिए दक्षिण कोरिया ने 2045 तक मंगल ग्रह पर उतरने की योजना बनाई है और अंतरिक्ष अन्वेषण में 100 ट्रिलियन वॉन का निवेश किया है। और राष्ट्रपति यून सुक सियोल ने कोरिया एरोस्पेस एडमिनिस्ट्रेशन को लॉन्च यहाँ पर करने की घोषणा कर दी है, जिसका उद्देश्य दक्षिण कोरिया को शीर्ष पाँच अंतरिक्ष शक्तियों में बढ़ावा देना है। फिर डब्ल्यू एच ओ के द्वारा स्वास्थ्य सेवाओं के प्रोत्साहन के लिए 2024 का नेल्सन मंडेला पुरस्कार ये किसे मिला है? तो ये मिला है निमहंस को, that is option number D. आप इसमें ध्यान रखें रखना है कि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा स्वास्थ्य सेवाओं के प्रोत्साहन के लिए 2024 का जो नेल्सन मंडेला पुरस्कार है वो मिला है नीम हंस को। नीम हंस की बात कर लेते हैं तो इसकी फुल फॉर्म रहती है National Institute of Mental Health and Neuroscience और ये बेसिकली बेंगलुरु को स्वास्थ्य सेवाओं के लिए ये अवार्ड दिया गया है और इसकी शुरुआत अगर हम बात करें ये हुई थी 2019 में। फिर किसने दुनिया का पहला पूरी तरह से थ्री डी प्रिंटेड इंजन वाला रॉकेट यहाँ पर लॉन्च किया है? तो ये किया अग्निकुल कॉस्मोस ने, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए चेन्नई स्थित स्टार्टअप है अग्निकुल कॉस्मोस ने single piece three dimensional printed engine के साथ में दुनिया का पहला अंतरिक्ष रॉकेट यहाँ पर प्रक्षेपित किया है और चार असफल प्रयासों के बाद में अग्निकुल अपने पांचवें प्रयास में अपना रॉकेट अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने में सफल रहा। अग्निबान नामक रॉकेट भारत का पहला अर्ध क्रायोजेनिक इंजन संचालित रॉकेट है और जिसे पूरी तरह से स्वदेशी रूप से डिजाइन और निर्मित किया गया था। फिर संयुक्त राष्ट्र में भारत की पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि कौन बनी है जो रिटायर हो गई है? तो ये है Ruchira Kamboj, that is option number C. तो देखिए संयुक्त राष्ट्र में भारत की पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज 35 साल की सेवा के बाद में रिटायर हो गई हैं और इस दौरान इन्होंने भूटान, दक्षिण अफ्रीका, यूनेस्को में भारतीय दूत के रूप में भी कार्य किया है। फिर किस उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा किसे बेसिकली यहाँ पर उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान 2024 सम, से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया डॉक्टर रितु करिधल को और साथ ही में नवीन तिवारी तिवारी को, that is option number C. आप इसमें ध्यान रखना कि बोथ ए एंड बी यहाँ पर करेक्ट होगा, जिन्हें उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान 2024 से सम्मानित किया गया है।
अगर हम बात करें रितु करिधल की तो बेसिकली इसरो में ये कार्यरत हैं और नवीन तिवारी की बात करें तो इन मोबी के संस्थापक और सीईओ हैं। फिर महाराष्ट्र की पहली महिला पुलिस महानिदेशक कौन बनी है? तो ये बनी है Rashmi Shukla, that is option number जो ए है वो आपको इसमें ध्यान रखना है कि रश्मि शुक्ला ये बनी है महाराष्ट्र की पहली महिला पुलिस महानिदेशक। फिर है कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है शीर्षेंदु मुखोपाध्याय को, that is option number A. फिर तंबाकू नियंत्रण के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे चुना गया है? तो तंबाकू नियंत्रण के लिए ब्रांड एम्बेसडर ये चुनी गई है PV Sindhu, that is option number B. फिर है मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है Claudia Sheinbaum, that is option number A. यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना क्लाउडिया गोल्डन से, क्योंकि इन्हें इकोनॉमिक्स में 2023 में नोबेल पुरस्कार मिला था, तो यहाँ से बच्चे कंफ्यूज ना करें तो मेंशन किया हुआ है, लेकिन सही आंसर क्या होगा? क्लाउडिया गोल्डन, सॉरी सियनबाम। फिर विश्व पर्यावरण दिवस 2024 से कब मनाया गया है? तो ये मनाया फिफ्थ ऑफ जून को, दैट इज ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपको इसमें ध्यान रखना है। तो विश्व पर्यावरण दिवस पर्यावरण के लिए सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय दिवस है जिसका नेतृत्व यूएनईपी के द्वारा किया जाता है और इसे 1973 से प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है। सऊदी अरब ने विश्व पर्यावरण 2024 की मेजबानी यहाँ पर की है। फिर लोकपाल के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो लोकपाल के सचिव ये बने हैं Pradeep Kumar Tripathi, that is option number A. फिर विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर एक पेड़ मां के नाम अभियान की शुरुआत ये किसने की है? तो ये की है नरेंद्र मोदी ने, that is option number A. तो देखिए विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 जून 2024 को नई दिल्ली में एक पेड़ मां के नाम अभियान का शुभारंभ किया और विश्व पर्यावरण दिवस हर साल 5 जून को दुनिया भर में मनाया जाता है और भारत में धरती को माँ माना जाता है, तो इसलिए एक पौधा माँ के नाम ये यहाँ पर अभियान की शुरुआत की गई है। फिर है गुडलेप्पा हल्लीकेरी पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो ये चुना गया सिद्धलिंगा पत्तन शेट्टी को, that is option number A, जिन्हें मिलेगा गुडलेप्पा हल्लीकरी पुरस्कार, ये आपको इसमें ध्यान रखना है। और ये बेसिकली 19वां पुरस्कार है और इसमें क्या दिया जाता है? तो इसमें पच्चीस हज़ार रुपये की नगद राशि और साथ में एक स्मृति चिन्ह यहाँ पर दिया जाता है। मेरा अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2024 किसने जीता है? तो ये जीता है किसने? जेनी अर्पण बैग ने, that is option number C. तो जेनी अर्पण बैग ने यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2024 जीता है किस बुक के लिए? तो कैरोस नाम से पुस्तक है उसके लिए। अभी यूके पीएसएस का एग्जाम था तो उसमें भी एक क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको ध्यान रखना है कैरोस पुस्तक के लिए इन्हें यह अवार्ड यहाँ पर दिया गया है।
अगला क्वेश्चन है आपका कि प्रेम सिंह तमांग ने किस राज्य में मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली है? तो ये किस राज्य के लिए ली है? ये ली है सिक्किम के लिए, that is option number D. वहीं अगर हम बात करें उड़ीसा के नए मुख्यमंत्री तो ये बन गए हैं Mohan Charan Majhi, that is option number A. फिर है मिक्स्ड मार्शल आर्ट यानी कि एमएमए में शामिल होने वाले पहले भारतीय पुरुष पहलवान ये बन गए हैं Sangram Singh, that is option number B. फिर है आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं Chandrababu Naidu, that is option number A. इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता है? ये जीता है क्रिस्टीना पिचकोवा ने, जो कि बिलोंग करती है चेक गणराज्य से। फिर है महिला प्रीमियर लीग 2024 का खिताब ये किस टीम ने जीता है? ये जीता है किसने? रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने, that is option number A. इसके आयोजन की बात करें तो 23 फरवरी से 17 मार्च के बीच में हुआ। विजेता टीम है आरसीबी, जिसकी कैप्टन थी स्मृति मंधाना। उप विजेता है दिल्ली कैपिटल, जिसकी कप्तान थी मैग लैनिंग। दूसरा इसका संस्करण था, कुल टीमें थी पांच। पहले की विजेता टीम है, मतलब पहले संस्करण की विजेता टीम है मुंबई इंडियंस और उप विजेता थी कौन सी? दिल्ली कैपिटल्स। फिर संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जारी विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 में सबसे खुशहाल देश कौन सा बना है? तो ये बना है basically Finland, that is option number D. आप इसमें ध्यान रखिएगा कि फिनलैंड बेसिकली सबसे ज़्यादा खुशहाल देश यहाँ पर बना है। टॉप थ्री कंट्रीज में आते हैं फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड। और भारत की बात करें तो इसका स्थान है 126। फिर है इंडियन बैंक एसोसिएशन के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? तो ये बने हैं M V Rao, that is option number B. फिर है एबल पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एबल पुरस्कार की बात करें, ये मिला है मिशेल टेलाग्रेंट को, that is option number D. तो देखिए एबल पुरस्कार बेसिकली गणित का नोबेल पुरस्कार होता है और ये Norwegian Academy of Sciences and Letters ने French National Centres for Scientific Research द्वारा ये पुरस्कार यहाँ पर प्रदान किया गया है। फिर दुनिया के पहले ओम के आकार के मंदिर का उद्घाटन ये कहाँ पर किया गया है? तो ये हुआ है बेसिकली पाली राजस्थान में, that is option number D. फिर है मार्च 2024 में लंदन के टेट म्यूजियम में शामिल होने वाली एकमात्र भारतीय कौन बनी है? तो ये बनी है Sonam Kapoor, that is option number C. फिर है कौन सा देश भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023 की सूची में टॉप पर है? तो इसमें टॉप पर है Denmark, that is option number B. Top three countries में डेनमार्क है, फिनलैंड है, न्यूजीलैंड है। जारी करता है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। भारत की रैंक है तिरानवी और 2022 में रैंक थी पिचासीवीं। आखिरी स्थान पर कौन सा है? सोमालिया। फिर है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रधान सचिव दोबारा ये किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त हुए हैं कौन? नाम है इनका doctor Pramod Kumar Mishra, that is option number B. फिर है भारतीय क्रिकेटर ने अपनी आत्मकथा I have the street a Kutti cricket story का विमोचन किया। इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके पुस्तक के लेखक है रविंद्र चंद्र रविचंद्रन अश्विन यानी कि आर अश्विन। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखिएगा।
फिर टी ट्वेंटी विश्व कप में एक मैच में चारों ओवर मेडन फेंकने वाले पहले गेंदबाज ये बन गए हैं Lockie Ferguson, that is option number C. फिर थ्री स्टार ग्रैंड प्रिक्स घुड़सवारी प्रतियोगिता जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? ये बनी है Shruti Vohra, that is option number C. फिर ना, फिर नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया? तो ये हुआ है बेसिकली बिहार में, that is option number C. Nalanda का नाम सुनते ही क्या माइंड में आता है? बिहार। तो इसका उद्घाटन भी कहाँ पर हुआ है? बिहार में ही किया गया है। किसने किया? प्रधानमंत्री जी ने किया। और अगर हम बात करें इस विश्वविद्यालय की तो बारहवीं शताब्दी में आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी ने इसे नष्ट कर दिया और संसद, भारत की संसद ने नालंदा विश्वविद्यालय अधिनियम 2010 के माध्यम से नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना यहाँ पर की थी। दुनिया का पहला गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र स्थापित करने जा रहा है कौन सा स्टेट? तो ये है आपका UP, that is option number C. और इसका नाम होगा क्या? जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र। तो ये नाम भी आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर अट्ठारहवीं लोकसभा के प्रोटम स्पीकर कौन बने हैं? तो ये बने हैं Bhartruhari Mahtab, that is option number B. फिर किसने 2024 का पेन पिंटर पुरस्कार यहाँ पर जीता है? तो पेन पिंटर पुरस्कार ये जीता है किसने? अरुंधति राय ने, that is option number B. और इन्हें ये पुरस्कार उनके अडिग लेखक और उनके साहसी लेखन के लिए दिया गया है। फिर है professional golf tour of India के नए अध्यक्ष ये बन गए हैं कौन? Kapil Dev, that is option number C. तो देखिए वैसे तो कपिल देव क्रिकेट से बिलोंग करते हैं लेकिन शौक के गोल्फर भी हैं और ये अभी चुन गए हैं प्रोफेशनल कोर्ट ऑफ इंडिया के क्या नए अध्यक्ष, गोल्फ ऑफ टूर के, sorry professional golf tour of India के। फिर है भारत के पहले Chadwick House navigating audit heritage संग्रहालय का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया? तो ये हुआ है शिमला में, दैट इज ऑप्शन बी. फिर है आपका अगला क्वेश्चन कि विश्व हिंदी सम्मान ये किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया किसको? डॉक्टर उषा ठाकुर को, that is option number D. तो देखिए डॉक्टर उषा ठाकुर को प्रदान किया गया ये बारहवां हिंदी सम्मान और इसमें बेसिकली इनके योगदान, जिन्होंने हिंदी साहित्य में अपना योगदान दिया है, उस वजह से इन्हें ये अवार्ड दिया गया है। फिर है भारतीय वैक्सीन निर्माता संघ का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त हुए Krishna M Ella, that is option B. फिर है नरेंद्र मोदी मैगजीन जो है वो न्यूज़ वीक के कवर पेज पर छपने वाले कौन से भारतीय प्रधानमंत्री बन गए हैं? तो वो बन गए हैं दूसरे। पहले पर थी इंदिरा गांधी जो कि पहली बार न्यूज़ वीक के कवर पेज पर छपी थी और अब बन गए हैं कौन? Narendra Modi, that is option number B. फिर व्हिटली गोल्ड पुरस्कार 2024 से किसने जीता है? ये जीते डॉक्टर पूर्णिमा पूर्णिमा देवी बर्मन ने, that is option number A. ये दूसरी बार इन्होंने जीता है, इससे पहले साल 2017 में भी इन्होंने ये पुरस्कार अपने नाम किया था। फिर ओलंपिक 2024 में भारत की पहली महिला जूरी सदस्य कौन बनी है? तो ये बनी है Bilkis Mir, that is option number D. तो जम्मू कश्मीर की बिल्किस मीर ने पेरिस ओलंपिक में पहली भारतीय महिला जूरी सदस्य के रूप में बनकर यहाँ पर इतिहास रच दिया है और ये भारतीय ओलंपिक संघ के द्वारा नामांकित की गई है। फिर छियानवे अकादमी पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार ये जीता किसने? केलियन मर्फी ने, that is option number A. अभिनेत्री की बात करें तो एम्मा स्टोन है।
बेस्ट डायरेक्टर है क्रिस्टोफर नॉलन और बेस्ट मूवी है ओपनहाइमर। फिर राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बने हैं Kishore Makwana, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखना। फिर रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब ये किसने जीता है? ये जीता है मुंबई ने और कौन सी भी बार, बयालीसवीं बार इन्होंने खिताब अपने नाम किया है। उप विजेता की बात करें तो ये है विदर्भ। मुंबई टीम के कैप्टन अजिंक्य रहाणे थे और विदर्भ टीम के कैप्टन कौन थे? अजय वाडकर। फिर मार्च 2024 में किसे चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त हुए हैं ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू, यानी कि दोनों। और मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार है और इन दोनों को नियुक्त किया गया है एज एन इलेक्शन कमिश्नर। तो ध्यान रहेगा ऑप्शन नंबर सी। स्थापना की बात करें 1950 में स्थापना हुई थी, मुख्यालय दिल्ली में है। मुख्य निर्वाचन आयोग है राजीव कुमार और पहले निर्वाचन आयुक्त थे कौन? सुकुमार सेन। अगला क्वेश्चन है आपका कि लगातार तीसरी बार एसीसी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बने हैं Jay Shah, that is option number A, आपस में ध्यान रखना। अमित शाह के बेटे हैं जय शाह, जिन्हें एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में फिर से चुन लिया गया था। इसकी स्थापना हुई थी 1983 में, मुख्यालय कोलंबो में है और अध्यक्ष इसके जय शाह। फिर है उत्तराखंड हाईकोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश ये कौन बनी है? तो ये बनी है रितु बहारी। अगेन उत्तराखंड पीसेस में आया था ये क्वेश्चन, तो इंपॉर्टेंट ये आपके लिए हो जाता है। फिर है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के नए अध्यक्ष ये कौन बने हैं? तो जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है उसके नए अध्यक्ष की अगर हम बात करें, ये बन गए नवाफ सलाम, जो कि लेबनान से है। तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर है पंद्रहवें आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 का एक दिवसीय खिताब ये किसने जीता है? ये जीता है ऑस्ट्रेलिया ने, that is option number C, आप इसमें ध्यान रखिएगा। आयोजन की बात करें 19 जनवरी से 11 फरवरी के बीच में इसका आयोजन था। विजेता टीम है ऑस्ट्रेलिया, उप विजेता है भारत, संस्करण था इसका पंद्रहवां। अगला क्वेश्चन है के वी के पी बी नाम्बियार पुरस्कार 2024 ये किसे सम्मानित किया गया है? ये हुए इसरो के अध्यक्ष S Somanath, that is option number A. फिर अट्ठावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? ये हुए हैं गुलजार और साथ ही में Jagat Guru Rambhadracharya, that is option number C. तो देखिए पुरस्कार बेसिकली कोई भी भारतीय नागरिक जो हो, जो आठवीं अनुसूची में बताई गई 22 भाषाओं में से किसी भी भाषा में भाषा में लिखता हो उसे ही पुरस्कार यहाँ पर मिल सकता है अगर वो इसके योग्य होता है तो। अगला क्वेश्चन है आपका, दुनिया का पहला लकड़ी का सैटेलाइट ये लिग्नोसेट प्रोब ये किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है नासा और जाक्सा ने, यानी कि दोनों ने मिलकर। तो ऑप्शन नंबर डी आप इसमें ध्यान रखना है। और लकड़ी का उपयोग किसका क्या है? मैग्नोलिया वुड का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया और इसका उद्देश्य है स्थिरता को प्राथमिकता देकर अंतरिक्ष उड़ान संचालन में क्रांति लाना। फिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में पहला कछुआ संरक्षण रिजर्व केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो ये होगा गोंडा में, that is option number A.
फिर वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए जीडी बिरला पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला वैज्ञानिक ये कौन बनी है? तो ये बनी है Aditi Sen Dey, that is option number C. फिर शशि थरूर को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur award से सम्मानित किया गया? ये सम्मानित किया गया फ्रांस के हाईएस्ट ऑनर से, that is option number B. फिर भारत की सबसे लंबे signature stay bridge Sudarshan bridge का उद्घाटन ये कहाँ पर किया गया? ये हुआ है द्वारिका गुजरात में, that is option number B. फिर लोकपाल का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ये हुए Ajit Manikrao Khanwilkar, that is option number A. फिर ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब ये जीता है किसने? अरीना सबलेंका जो कि बेलारूस से है, तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखिएगा। और पुरुष एकल की बात करें तो ये जीता था किसने? जैनिक सिनर ने, जो कि बिलोंग करते थे कहाँ से? इटली से। फिर भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला कौन बनी है? ये कौन है? इनका नाम है Preeti Rajak, that is option number A. अगला है भारत के किस राज्य में दुनिया की पहली मेलानिस्टिक टाइगर सफारी स्थापित की जाएगी? ये होगी मयूरभंज उड़ीसा में, that is option number D. फिर किस विश्व स्वास्थ्य संगठन ने दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक की किसे नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है साइमा वाजिद को, that is option number C. फिर भारत का प्रथम केंद्र वित्त पोषित गो अभयारण्य ये किस राज्य में बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा बेसिकली मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश में, that is option number A. फिर अयोध्या राम मंदिर में इक्यावन इंच ऊंची रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा ये किस तिथि को की गई है? ये हुई है 22 जनवरी 2024 को, that is option number B. शिलान्यास किया गया था 5 अगस्त 2020 में। मंदिर की मंदिर की शैली है यहाँ पर नागर शैली। उद्घाटन किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। मंदिर का डिजाइन चंद्रकांत सोमपुरा के द्वारा और रामलला की मूर्ति बनाई थी किसने? अरुण योगी राज ने। फिर जनवरी 2024 में भारत और किस देश की सेना के बीच में पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास सदा तंसिक का आयोजन ये किया गया है? तो ये हुआ है किसके बीच में? सऊदी अरब के बीच में, ऑप्शन नंबर बी आपस में ध्यान रखिएगा। आयोजन स्थल की बात करें तो ये कहाँ पे था? राजस्थान में। भारत में फोर्टीनथवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2024 कब मनाया गया? ये मनाया twenty fifth of January, that is option number D. और राष्ट्रीय मतदाता दिवस का उद्देश्य नागरिकों को मतदान के महत्व के बारे में बताना और चुनावी जागरूकता को पैदा करना है। इसका विषय है वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम। फिर कौन सा विश्वविद्यालय श्रीमद् भगवद गीता के उर्दू अनुवाद पर शोध करने वाला देश का पहला विश्वविद्यालय बन गया है? तो ये बना है कौन सा? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, that is option number B. फिर रिकॉर्ड आठवीं बार बाल्कन एथलीट 2023 का खिताब एक किस खिलाड़ी ने जीता है? ये जीता है नोवाक जोकोविच ने, जो कि बिलोंग करते हैं सर्बिया से, that is option number B.
फिर है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने एक करोड़ घरों पर छत पर सौर पैनल स्थापित करने के उद्देश्य से किस योजना की शुरुआत यहाँ पर की है? तो ये है प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना, that is option number B. इसकी शुरुआत हुई थी बाईस January 2024 को और सूर्योदय योजना का मुख्य उद्देश्य है एक करोड़ घरों से अधिक भारतीय घरों की छतों पर सौर पैनल स्थापित करना। इसकी पात्रता की बात करें तो ये योजना मुख्य रूप से कम आय वाले और मध्यम वर्गीय परिवारों के लिए होगी और आवेदक की उम्र यहाँ पर अट्ठारह वर्ष से अधिक यहाँ पर होनी चाहिए और भारत का वो स्थायी निवासी यहाँ पर होना चाहिए। फिर किस भारतीय अभिनेत्री को पहली बार सऊदी अरब के जॉय अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये हुई है Alia Bhatt, that is option number C. अगला क्वेश्चन है आपका कि किस राज्य के हाटी समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा यहाँ पर दिया गया? तो ये मिला हिमाचल प्रदेश को, that is option number A. तो ये थे आपके top most 200 questions of last seven month. Hopefully आपका वीडियो पसंद आया होगा। इसका फीडबैक आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अब टेस्ट का टर्न आता है आपका, जिसमें मैं कुछ क्वेश्चंस पूछूंगी तो उनका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताओगे। तो पहला आपका क्वेश्चन है यहाँ पर कि आ, किस राज्य ने लाडला भाऊ योजना की शुरुआत की है? उस स्टेट का नाम आपको बताना है और उस स्टेट का सीएम, वहाँ के governor, capital, Lok Sabha seat, Rajya Sabha seat, ये सब भी आप मेंशन करोगे कमेंट सेक्शन में। फिर है उत्तराखंड ने अपनी पहली बर्ड गैलरी कहाँ पर शुरू की है? तो इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट करके बताओगे। इसके अलावा देखिए पीडीएफ मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, आप इसको परचेस कर सकते हैं, लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिलेगी और जिसमें आपको January से लेकर जून का पूरा कंपाइलेशन, अलग से जून की पीडीएफ और यहाँ पर आपको Polity की पूरी कंपाइलेशन आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो आप इसको परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हो जाएगा। इसके अलावा हमारा टेलीग्राम ग्रुप है Current Affairs By Ravi के नाम से, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पर आपको डेली करंट अफेयर की पीडीएफ यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। मोबाइल एप्लीकेशन आपको आ, को आप लॉन्च इंस्टॉल कर सकते हैं प्ले स्टोर से, जहाँ पर आपको डेली जो करंट अफेयर की क्लासेस होती है उसका आपको क्विज फ्री ऑफ कॉस्ट देखने के लिए मिलेगा। इसको भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। और जो मैंने वेबसाइट आपको बताई है Ravi books P D F dot com वाली, तो इसको आप देख सकते हैं। यहाँ पर सभी लिंक्स आपको अवेलेबल होंगे जितनी भी हमारी रिसेंट पीडीएफ लॉन्च होती है, तो दोनों को आपको देखना है। तो आज के लिए इतना ही आपका। Thank you so much, have a good day, wish you all the very best for your exams.